जब मुनि अष्टावक्र राजा जनक से ये पूछते हैं कि तुम्हें आत्मज्ञान हुआ भी है या नहीं, या केवल भ्रांति है तुम्हारे मन में, तब मुनि अष्टावक्र को राजा जनक कहते हैं, आत्मैवेदं जगत् सर्वं ज्ञातं येन महात्मना यदृच्छया वर्तमानं तम निषेद्धुः क्षमेत कः। जिस महात्मा ने इस संपूर्ण जगत को आत्मा की तरह जान लिया है, उस ज्ञानी को अपनी इच्छा के अनुसार व्यवहार करने से कौन रोक सकता है? जो अपने को आत्मा से भिन्न मानकर मन एवं अहंकार वश जो कर्म करता है, वही कर्म उसे पाप पुण्य का फल देते हैं, तथा उन कर्मों के फल का भोक्ता भी वही मन और अहंकार होता है। किंतु जो इनसे पार चैतन्य आत्मा में स्थिर हो गया है, जिसने इस संपूर्ण जगत को आत्मा की तरह जान लिया है, तो फिर न कर्म करने वाला बचता है, न उसका फल भोगने वाला, क्योंकि आत्मा न तो करता है न भोगता, तथा जो मन और अहंकार करता भोगता था वह जा चुका, अब उसका व्यक्तित्व ही नहीं है, उसका अस्तित्व ही नहीं है, इसलिए पाप पुण्य होता ही नहीं है। जनक यही बात कह रहे हैं, जिस महात्मा ने इस संपूर्ण जगत को आत्मा की तरह जान लिया है, उस ज्ञानी को अपनी इच्छा के अनुसार व्यवहार करने से कौन रोक सकता है? ऐसा व्यक्ति सामाजिक, राजनैतिक, व्यावहारिक, शास्त्रीय इत्यादि सभी बंधनों से मुक्त होकर केवल ईश्वरीय नियमों के अनुसार कार्य एवं व्यवहार करता है। उसका समस्त कार्य एवं व्यवहार स्वविवेक पर आधारित होता है, इसलिए वह अपनी इच्छा यानी आत्मा की इच्छा के अनुसार कार्य करता है। वह मन, बुद्धि, अहंकार व शरीर आदि की इच्छा के अनुसार नहीं चलता। इन सब बंधनों से वह मुक्त होकर परम स्वतंत्रता का अनुभव करता है। जब दूसरा मौजूद है तभी पाप पुण्य की संभावना होती है। जब दो हैं ही नहीं तो कौन पाप करने वाला है? किसके साथ पाप किया जाएगा? कौन भोगता है? कौन भोग्य है? यह पाप पुण्य द्वैत की ही भाषा है, अज्ञानी की ही भाषा है। ज्ञानी में एकत्व भाव आ जाता है, भिन्नता ही मिट जाती है, दो का भेद ही समाप्त हो जाता है। फिर कैसा पाप, कैसा पुण्य? जिस प्रकार शरीर का एक अंग किसी दूसरे अंग को कष्ट नहीं पहुंचाता एवं सहयोग ही करता है, यदि भूल चूक में कष्ट पहुंचा भी दिया तो न तो दूसरा अंग उसका बदला लेता है, न उससे क्षमा ही मंगवाता है, न ही पहले अंग को कोई पाप लगता है कि वह इस कर्म का फल भुगतेगा ही, वह अंग नरक में जाएगा, बाकी अंग स्वर्ग जाएंगे। ऐसा कभी होता नहीं।
यह पाप पुण्य, स्वर्ग नरक, दया क्षमा आदि द्वैतवादी धर्म की मान्यताएँ हैं जो मात्र अज्ञानी के लिए हैं। अद्वैत को उपलब्ध हुआ ज्ञानी इन सबसे पार हो जाता है, उसे एकत्व का बोध हो जाता है, फिर कोई पाप पुण्य नहीं रहता। जनक आगे कहते हैं, आ ब्रह्म स्तंभ पर्यन्ते भूत ग्रामे चतुर्विधे विज्ञस्यैव हि सामर्थ्यम इच्छा अनिच्छा विवर्जने। ब्रह्मा से चींटी पर्यंत चार प्रकार के जीवों के समूह में ज्ञानी की ही इच्छा और अनिच्छा को रोकने में सामर्थ्य है। जिस प्रकार ज्ञानी एवं अज्ञानी के कार्यों एवं व्यवहारों में भिन्नता दिखाई देती है, उसी प्रकार ज्ञानियों तथा अज्ञानियों द्वारा निर्मित शास्त्रों में भी भिन्नता दिखाई देती है। सभी ज्ञानियों की एक ही दृष्टि होती है, किंतु अज्ञानियों में सभी की दृष्टि भिन्न भिन्न होती है। दादू ने कहा है, जे पहुंचे ते कही गए, तिनकी एके बाती, सबई स्याने एकमती, उनकी एक जाति। ज्ञानी के कोई संप्रदाय नहीं होते, उनकी कोई जाति नहीं होती, उनमें मतभेद नहीं होता, सिद्धांतों व कार्यों में भिन्नता नहीं होती। वे सभी एक ही बात कहते हैं, जो सत्य है वही कहते हैं। असत्य अनेक प्रकार के होते हैं, किंतु सत्य एक ही है। एक बार एक न्यायाधीश ने दस गवाह बुलाए, वकील दस ही सूफी पकड़ कर ले गया। न्यायाधीश ने कहा कि मैं इन दस सूफियों को एक ही गवाह मानूंगा, क्योंकि सभी सूफी एक ही तो बात कहते हैं, अतः यह तो एक ही गवाह हुआ, नौ कोई दूसरे लाओ। यह ज्ञानी का ढंग है, किंतु अज्ञानियों के अनेक ढंग हैं, अनेक विचार हैं, अनेक सिद्धांत हैं उनके। यहां तक कि उनके धर्म और ईश्वर भी अनेक हैं, आत्माएं भी अनेक हैं, किंतु ज्ञानी इन सबके पार एक की ही अनुभूति करता है। समस्त सृष्टि को एक समझता है। कुछ अज्ञानी कहते हैं कि इच्छाएं छोड़ो, वासनाएं छोड़ो, संसार छोड़ दो, लोभ, मोह, माया, ममता, धन, दौलत सब छोड़ दो, तब तुम्हें ज्ञान होगा। वे छोड़ने को पाने का नियम मानते हैं, किंतु ज्ञानी जनक कहते हैं कि ब्रह्मा से लेकर चींटी पर्यंत चार प्रकार के जीव समूहों में कोई भी अपनी इच्छा को और अनिच्छा को रोकने में समर्थ नहीं है। सृष्टि का निर्माता जिसे ब्रह्मा कहते हैं, वह भी इच्छाओं से ग्रस्त है। सृष्टि निर्माण की उसकी भी इच्छा है। विष्णु, महेश, इंद्र आदि अनेक देवी देवता भी इच्छाओं एवं वासनाओं से ग्रस्त हैं। फिर मनुष्य, पशु पक्षी, जीव जंतु अपनी इच्छाएं कैसे छोड़ सकते हैं भला? इन सब में केवल आत्मज्ञानी ही इन इच्छाओं और अनिच्छाओं दोनों को रोकने में समर्थ है, अन्य कोई नहीं। इसलिए छोड़ने से ज्ञान नहीं होता, बल्कि ज्ञानावस्था में जब सत्य का बोध हो जाता है तो जो असार है वह अपने आप छूट जाता है, छोड़ना नहीं पड़ता। ज्ञानी जनक के सत्य प्रति का यही सार है कि पाना ही नियम है, छोड़ना नियम नहीं है। क्या छोड़ना है और क्या ग्रहण करना है, यह ज्ञानी विवेक से निर्धारित करता है। अष्टावक्र को जनक आगे कहते हैं, आत्मानम अद्वयम कश्चित जानाति जगदीश्वरम यद वेत्ति तस्य कुरुते न भयम तस्य कुत्रचित। कोई विरला ही आत्मा को अद्वय और जगदीश्वर रूप में जानता है। वह जिसे करने योग्य मानता है उसे करता है। जनक कहते हैं कि संसार में नए नए मुखौटे लगाकर अनेक लोग ज्ञानी बने घूमते हैं। कोई नंग धड़ंग, कोई चिमटा लिए, कोई त्रिशूल लिए, कोई खप्पर व खोपड़ी लिए, कोई तिलक छापा लगाए, कोई धुनी रमाते, कोई पंचाग्नि तप करते, कोई घंटा घड़ियाल बजाते, न जाने किस किस वेश में वह रूपों में देखे जा सकते हैं। फिर कोई द्वैतवादी, कोई अद्वैतवादी, कोई निरंकारी, कोई सनातनी, कोई कबीर पंथी, कोई नानक पंथी, कोई शैव, कोई वैष्णव इत्यादि। किंतु इनमें विरला ही कोई आत्मा को अद्वय जानता है कि आत्मा एक ही है एवं यह संपूर्ण सृष्टि उसी का फैलाव है। वही आत्मा जगदीश्वर है, उसी से सृष्टि है। सृष्टि वह आत्मा तथा ईश्वर भिन्न नहीं है, सृष्टि व सृष्टा भिन्न नहीं है, ऐसा कोई विरला ही जानता है एवं उसे जानने वाला ही ज्ञानी है। ऐसा ज्ञानी जिसे करने योग्य मानता है वही करता है, किसी दूसरे के अधीन होकर नहीं रहता, उसे किसी का भय भी नहीं है, क्योंकि वह मन तथा अहंकार से ऊपर उठ चुका है। भय मात्र द्वैत के कारण है, अद्वैत में भय होता ही नहीं।
राजा जनक ने अपने पूछे गए प्रश्नों का उत्तर सार संक्षेप में रख दिया। उन्होंने बता दिया कि ज्ञानी कैसा होता है। उन्होंने मुनि अष्टावक्र को यह जतला दिया कि उन्हें कोई भ्रांति नहीं हुई है। यदि भ्रांति होती तो मुनि अष्टावक्र समझ जाते, क्योंकि अष्टावक्र स्वयं परम ज्ञानी थे। इसलिए जनक उनसे बार बार निवेदन करके यही कहते हैं कि ज्ञानी का स्वरूप ऐसा होता है। ज्ञानी का स्वरूप केवल अद्वैत में प्रतिष्ठित रहना होता है। इस प्रकार राजा जनक ने मुनि अष्टावक्र के द्वारा जो प्रश्न पूछे गए थे, उनका उत्तर उनके सामने रख दिया। इस प्रकार ashtavakra गीता का चतुर्थ प्रकरण यहीं संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।